हेलो ऑल, स्वागत है आपका इस यूट्यूब चैनल के अंदर। आज हम बात करेंगे सेलुलाइटिस के बारे में कि सेलुलाइटिस क्या होता है और इसकी प्रॉब्लम कैसे आपकी बॉडी पे हो सकती है और इससे बचने के लिए आपको क्या-क्या करना होगा जिससे ये प्रॉपर बैक्टीरियल स्किन इन्फेक्शन आपकी बॉडी पे ना फैले। ये डिजीज़ जिसमें आपकी स्किन एंड आपके डीपर इश्यूज़ को प्रॉपर तरीके से इन्वॉल्वमेंट रहता है इसका, और इन्वॉल्वमेंट रहने के साथ साथ पूरी आपका जो एंटायर पोर्शन होता है, उस पार्ट होता है, वो ख़राब हो जाता है। तो बहुत ही छोटे लेवल से ये स्टार्ट होकर आपके पूरे बॉडी पार्ट पर फैल जाता है और कवर करने के साथ साथ उस पूरे पोर्शन को अगर आप सीरियसली नहीं लेंगे तो ये स्टार्ट होने पर आपको इतना पेन नहीं करेगा, बट स्लोली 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 वो पूरे एरिया को इन्फेक्ट करने के बाद अगर प्रॉपर तरीके से ट्रीटमेंट ना किया जाए तो उस पोर्शन को कट भी किया जा सकता है। या अगर आप उसको किसी तरीके से अगर आपका स्क्रैच पड़ जाता है या रेडनेस हो जाती है तो वो एक स्टार्टिंग लक्षण रहता है जहाँ पे आप इजी तरीके से एस्टिमेट कर पाएंगे कि ये एरिया सूज कर ख़राब हो चुका है और आने वाले टाइम के अंदर ये एरिया प्रॉपर तरीके से इन्फेक्ट हो जाएगा और ये पूरा जो पूरा जो इन्फेक्शन होगा आपकी पूरी बॉडी पे फैल सकता है। बहुत सारे लोग छोटे कट, स्क्रैच, डीपर वुंड को सीरियसली नहीं लेते हैं, आगे चलकर यही सेलुलाइटिस का आकार ले लेता है और उसके बाद ये प्रॉब्लम बड़ी बन जाती है। सिम्टम क्या है जिसके थ्रू आप इसको जान सकते हैं कि सेलुलाइटिस की प्रॉब्लम आपकी बॉडी पे क्यों हो रही है, कैसे हो रही है और कब हो रही है। इसके पहला लक्षण होता है इसका रेडनेस। आपके उस एरिया पे आपका प्रॉपर जो वो एरिया होगा वो लक्षण वही दिखाएगा कि वो जो एरिया है वो पूरा रेड हो चुका है, स्वेलिंग हो चुकी है, उसमें ग्लिस्टर्स बन चुकी हैं, पेन हो रहा है एंड येलो फ्लूइड आपकी बॉडी से निकल रहा है। टाइमली ट्रीट करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, अदरवाइज़ वो एरिया कट भी करना पड़ सकता है। ये नॉर्मली आपको लोअर पार्ट या आपके हाथों पे स्पेशली दिखाई देगा, लेग्स के ऊपर भी दिखाई देता है और आपके हैंड्स के ऊपर भी दिखाई देता है। विलेज में जहाँ पे मैक्सिमम लोग नेक्ड घूमते हैं, यानी कि नंगे पैरों से घूमते हैं, चप्पल नहीं पहनते हैं, उनको ये प्रॉब्लम सबसे ज़्यादा होती है, क्योंकि कोई भी आ, कांटा या कोई भी कोई भी एक पर्टिकुलर चीज़ जिसके वजह से उनके टांगों पे स्क्रैच पड़ जाएगा और वो स्क्रैच बढ़ते बढ़ते वो एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम बन जाती है। तो उन चीज़ों को सॉल्व करने के लिए, अवेयरनेस को स्प्रेड करने के लिए मैक्सिमम लोगों को ये आप बताएं कि चप्पल पहन के ही आप ट्रैवल करें या चले खेतों में या कहीं पे भी, ताकि आप अपने पैरों को सेव कर सकें। अदरवाइज़ ये प्रॉब्लम विलेज में बहुत ही ज़्यादा बढ़ती जा रही है। एनिमल बाइट्स की वजह से भी ये प्रॉब्लम काफ़ी ज़्यादा लोगों में फैल जाती है। इसलिए जब भी एनिमल आपको काटे, आपको इमीडिएट बेसिस पे डॉक्टर के पास जाकर ट्रीटमेंट करवाना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। ट्रीटमेंट में वो आपको इंजेक्शन दिला सकता है या कुछ मेडिसिन आपको रेकमेंड कर सकता है या कुछ एंटी बैक्टीरिया प्रॉपर्टीज़ या कोई मेडिसिन आपको देगा लगाने के लिए, जिनको आप अपनी बॉडी पर लगाने के बाद उस एरिया को इन्फेक्टेड होने से बचा सकते हैं।
आपको अगर ये प्रॉब्लम पहले से हो चुकी है देन आप हाई रिस्क पे हैं, क्योंकि ये प्रॉब्लम आपको होने के चांसेस सबसे ज़्यादा है। बट अगर आपकी फैमिली में किसी को ऑलरेडी है तो ये जेनेटिकली आपको ट्रांसफ़र हो सकता है। सो, आपको बहुत ही ज़्यादा खास ध्यान रखना है अगर ये दो चीज़ें आपके घर पे ऑलरेडी हो चुकी हैं। सेलुलाइटिस कंसर्न बेसिकली क्या होता है, बहुत सारे लोग इस प्रॉब्लम को सीरियसली नहीं लेते हैं, बट डॉक्टर के पास जाने के बाद उनको ये पता लगता है कि ये प्रॉब्लम कितनी बड़ी प्रॉब्लम बन सकती है अगर वो इसको सही तरीके से नहीं समझते हैं। तो इस प्रॉब्लम को समझने का तरीका है कि जो भी एरिया आपका इन्फेक्टेड होगा वो रेड हो चुका होगा और वो प्रॉपर तरीके से आपको अलग दिखाई देगा, जिसको आप इजी तरीके से देख सकेंगे कि क्या प्रॉब्लम और किस जगह पे आपको ये प्रॉब्लम हो रखी है। क्योंकि इन्फेक्टेड एरिया आपकी पूरी बॉडी में ना फैल जाए, इसीलिए उसको अर्ली डिटेक्ट करना बहुत ही ज़्यादा कंपलसरी है। अगर उसको डिटेक्ट जल्दी कर लिया जाएगा तो सीरियस इश्यू होने से आपकी बॉडी को बचा सकते हैं। अगर आपकी पूरी बॉडी के अंदर ये फ्लूइड फैल गया देन आपकी पूरी बॉडी इज़ इन डेंजर हो सकती है, जिसकी वजह से आपकी लाइफ के ऊपर भी थ्रेटन आ सकता है। इन सभी प्रॉब्लम के साथ साथ आपको फीवर एंड इन्फेक्शन में पस होना स्टार्ट हो जाएगा, जिससे आप इजी तरीके से कैप्चर कर पाएंगे कि ये प्रॉब्लम आपकी बॉडी पे कहाँ पे और एग्जैक्टली किस जगह पे हो रखी है। जब भी आप अपनी स्किन को टच करेंगे आपको एक वार्मनेस फील होगी, जिससे आपको पता लगे कि किस एरिया पे ये फैल रहा है। आपको ज़्यादा से ज़्यादा ठंड लगना स्टार्ट हो जाएगी, उसके साथ साथ आपकी पूरी बॉडी शेक करना स्टार्ट करेगी। इस तरीके के पेशेंट ठीक तरीके से अपना खाना भी डाइजेस्ट नहीं कर पाते या खा भी नहीं पाते और उनको चक्कर आता है, वॉमिट होता है, माइग्रेन की प्रॉब्लम उनकी पूरी बॉडी पे फैल जाता है। Back pain, leg pain, knee pain, इस तरीके की प्रॉब्लम आपको अक्सर देखने को मिलेंगी जिनको सेलुलाइटिस की प्रॉब्लम होती है। डॉक्टर के पास जाने पर सबसे पहले वो आपका फिजिकल एग्जामिनेशन टेस्ट करता है, जिसमें आपके पूरी बॉडी का मेजरमेंट होता है कि इन्फेक्शन बेसिकली आपके किस एरिया और आपके किस बॉडी पोर्शन पे फैल रहा है, ताकि उसको डिटेक्ट करके उस एरिया को ठीक किया जा सके। जहाँ पे पस बन रहा है उस पस को निकाला जा सके और ब्लड में इन्फेक्शन होने से आपको बचाया जा सके, ताकि बैक्टीरिया जो बैड बैक्टीरिया आपकी बॉडी बॉडी पे एंटर कर चुका है उसको निकाला जा सके और उस निकालने के साथ साथ गुड बैक्टीरिया को आपकी बॉडी में एंटर के एंटर किया जा सके, ताकि वो आपके उस एरिया को हील करने में हेल्प करे। मेडिकल ट्रीटमेंट की अगर हम बात करें तो मेडिकल ट्रीटमेंट के अंदर मेडिकल एडवाइस आपको दी जाती है। इसमें कुछ इंजेक्शंस, कुछ एंटीबायोटिक्स और कुछ लेप आपको दिया जाता है जो, जो आपको बॉडी पे लगाना होता है कंटिन्यूसली वन टू सिक्स मंथ, ताकि उसको इसी तरीके से हील किया जा सके। सेकंड ट्रीटमेंट हमारे पास होता है, सेकंड ट्रीटमेंट जो डॉक्टर के पास होता है वो रहता है सर्जिकल ट्रीटमेंट, जिसमें उस एरिया को सुन करने के बाद उसका सारा पस निकाला जाता है, फिर उसको प्रॉपर तरीके से उसकी फिलिंग की जाती है, उसके अंदर जितना भी कचरा होता है उसको निकाला जाता है और उसके बाद उस एरिया को साफ़ करने के बाद उसके ऊपर पट्टी बांधी जाती है ताकि उसको उस एरिया को इन्फेक्टेड होने से बचाया जा सके और वो जल्दी से जल्दी वो एरिया हील हो सके। सो, इन सब चीज़ों को यूज़ करके या इन सब चीज़ों को फॉलो करके आप इस तरीके से सेलुलाइटिस की प्रॉब्लम को मेजरमेंट कर सकते हैं, चेक कर सकते हैं कि ये प्रॉब्लम आपको हो रखी है या नहीं हो रखी है। अगर हो रखी है तो आपको डॉक्टर के पास इमीडिएट बेसिस पे अपना ट्रीटमेंट करवाना कंपलसरी है। सेकेंड चीज़ यहाँ पे है कि किस कौन कौन से ऐसे न्यूट्रिशन सप्लीमेंट्स हैं जिनको यूज़ करके आप अपनी इस प्रॉब्लम को होने से पहले ही रोक सकते हैं। उसमें से पहला प्रोडक्ट आता है aloe liquid soap. Aloe liquid soap में आपको क्या करना है, आपको एक स्पॉन्ज लेना है, उस स्पॉन्ज को अपने उस एरिया के ऊपर रब करना है फ्रॉम टॉप टू बॉटम ताकि उस एरिया को आप साफ़ कर सकें। उसके बाद कौन कौन से प्रोडक्ट आपको यूज़ करने हैं, फील्ड्स ऑफ ग्रीन आपको यूज़ करना है क्योंकि फील्ड्स ऑफ ग्रीन के अंदर आपको वो सभी तरीके के फ्रूट्स एंड वेजिटेबल के एक्सट्रैक्ट मिल जाते हैं जो आपकी पूरी बॉडी के अंदर जो कमी है उसको पूरा कर देंगे। तीन टैबलेट आपको कंज्यूम करनी होती है, मॉर्निंग, इवनिंग एंड आफ्टरनून, जिसमें अगर आप यूज़ करते हैं तो आपकी पूरी बॉडी के अंदर ये अच्छा बेनिफिट देगा। आपको ये यूज़ करना है आफ्टर मील। सेकंड प्रोडक्ट हमारे पास है गार्सिनिया प्लस। गार्सिनिया प्लस को अगर आप कंज्यूम करते हैं तो गार्सिनिया प्लस को कंज्यूम करने से पहले आपको खाना खाने से आधा घंटा एक घंटा पहले कंज्यूम करना है ताकि आपके बॉडी के अंदर फैट ना बढ़े। अगर आपकी बॉडी के अंदर फैट ज़्यादा नहीं बनेगा तो सेलुलाइटिस की प्रॉब्लम के अंदर सबसे ज़्यादा फैट जमा होता है, वो फैट वहाँ पे जमा नहीं होगा। ये आपको यूज़ करना है सिक्स कैप्सूल डेली, यानी कि दो मॉर्निंग में, दो आफ्टरनून में और दो इवनिंग में, खाना खाने से एक घंटा और एक आधा घंटा पहले। फोर्थ प्रोडक्ट हमारे पास है नेचर मीन। नेचर मीन एक मल्टीविटामिन प्रोडक्ट है जो आपकी बॉडी के अंदर जो भी मल्टीविटामिन की कमी है उसको पूरा करता है। सिक्स टैबलेट आपको कंज्यूम करना है आफ्टर मील, जिसमें आप दो लेंगे मॉर्निंग में, दो लेंगे आप आफ्टरनून में और दो लेंगे इवनिंग में खाना खाने के बाद। एक्सरसाइज इसमें मैंडेटरी है, थर्टी मिनट्स आपको डेली एक्सरसाइज करना है, चाहे आप साइकिलिंग करें चाहे आप घर पे ही योगा करें, लेकिन करना ज़रूरी ताकि आपकी पूरी बॉडी एक्टिव रह सके। आपकी बॉडी ट्री नहीं है, आपकी बॉडी के अंदर मूवमेंट है, तो आप वो मूवमेंट करने के लिए बने हैं, एक जगह पे स्थिर रहने के लिए नहीं बने हैं। तो आपको अपनी पूरी बॉडी को मूव करना है ताकि आपकी पूरी बॉडी मूव कर सके और जो प्रॉब्लम आपकी बॉडी के अंदर फैल रही है वो सॉल्व हो सके। इस तरीके से आप अपने इस प्रॉब्लम को ईजी तरीके से सॉल्व कर पाएंगे। सो आई होप ये वीडियो आपको काफ़ी ज़्यादा बेनिफिशियल लगा होगा और इस वीडियो के अंदर जो भी चीज़ें मैंने आपसे शेयर करी वो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा बेनिफिशियल होंगी। वीडियो अच्छा लगता है तो वीडियो को शेयर करें, कमेंट करें, लाइक करें, सभी दोस्तों के साथ, सभी टीम के साथ शेयर करें ताकि मैक्सिमम पीपल इस वीडियो का बेनिफिट उठा सकें। इस वीडियो के अंदर इतना ही, मिलता हूँ आपको नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.
आप कुछ भूल रहे हो।
ईमानदारी से बताना, करना है नहीं करना? करना है, करना है। तो करो ना भाई, क्यों नहीं कर रहे?
अच्छी बात बोली, आपको अच्छी लगी तो ऐसे थोड़ा मार दीजिए हाथ आप।
थोड़ा सा मार दीजिए। क्यों कष्ट हो रहा है आपको? अगर अच्छी लगी मार दीजिए।